neet 2020 के admit card में कोविड 19 के रिलेटेड एक declaration form दिया गया है, उसको सही से फिल करना है। उसको कैसे फिल करना है इसके बारे में हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। साथ ही ये भी चर्चा करेंगे कि अगर किसी स्टूडेंट को फीवर, खांसी, जुकाम या फिर कोविड 19 के लक्षण दिखाई दे रहे हैं तो उनको एग्जाम में बैठने के लिए क्या अरेंजमेंट होंगे। तो दोस्तों, नीट के admit card का फर्स्ट पेज आपको एग्जाम हॉल में लेकर जाना है। इसका प्रिंट आप कलर और ब्लैक एंड वाइट दोनों में से किसी एक का ले सकते हैं। admit card के फर्स्ट पेज में ऊपर आपकी डिटेल होगी और नीचे declaration form दिया होगा। इसमें फर्स्ट पॉइंट में लिखा है कि कोविड 19 महामारी के रिलेटेड गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा जारी इंस्ट्रक्शंस, गाइडलाइन और ऑर्डर्स मैंने पढ़ लिए हैं। आगे लिखा है कि exam related information brochure, instructions, notice मैंने ये भी पढ़ लिए हैं जो एनटीए की website N T A NEET dot nic dot in पर दिए गए हैं। सेकंड पॉइंट में आपको लास्ट 14 डेज के बारे में जानकारी देनी है। अगर इनमें से आपके लिए कोई एप्लीकेबल है तो उस पर टिक कर दें, अदरवाइज उसको ब्लैंक छोड़ दें। इसमें ए पॉइंट पर पांच चीजें लिखी हुई हैं। अगर आपको लास्ट 14 डेज में नंबर वन पर लिखा है बुखार, नंबर दो पर लिखा है खांसी, नंबर तीन पर लिखा है सांस फूलना, नंबर चार पर लिखा है गले में खराश और नाक बहना, नंबर पाँच में लिखा है शरीर में दर्द। अगर ये 14 डेज में आपको ये सिम्टम हुए हैं तो उस पर टिक कर देना है। अगर लास्ट 14 डेज में इनमें से आपको कुछ भी नहीं हुआ है तो इसको ब्लैंक छोड़ दें, या फिर अगर कोई अन्य सिम्टम आपको दिखाई दिए हैं तो अदर में आप इसमें नीचे लिख दें। बी पॉइंट पर पूछा गया है कि क्या आप लास्ट 14 डेज में किसी कोविड 19 पॉजिटिव पेशेंट से क्लोज कांटेक्ट में रहे हैं। यहाँ पर क्लोज कांटेक्ट का मतलब है 15 मिनट से ज़्यादा एक मीटर से कम की दूरी पर अगर रहे हैं तो इस पर टिक कर दें, अन्यथा इसको ब्लैंक छोड़ दें। पॉइंट सी पर इसमें आगे पूछा गया है कि अगर आप कोविड 19 पॉजिटिव पेशेंट के कांटेक्ट में नहीं आए हैं और क्वारंटीन नहीं रहे हैं तो आपको यहाँ पर टिक लगाना है। डी में आपको एग्जाम सेंटर पर आने से पहले पिछले 14 डेज में जिन सिटी या कंट्री में ट्रेवल किया है उसका विवरण यहाँ पर देना है। पहले उस सिटी या कंट्री का नाम देना है, उसके बाद एग्जाम सेंटर पर पहुंचने की डेट देनी है। अगर आप घर से सीधे एग्जाम सेंटर पर पहुंचते हैं यानी रास्ते में आप कहीं नहीं रुकते हैं तो इसको ब्लैंक ही रहने दें।
अगर आप रास्ते में कहीं रुकते हैं तो उस सिटी का नाम लिख दें। एक से ज़्यादा सिटी में आप रुकते हैं तो यहाँ पर फोर सिटी का ये जगह दी हुई है, इसमें आप चार सिटियों के नाम लिख दें। अगर आप कहीं भी नहीं रुकते हैं, आपने पिछले फोर्टीन डेज में कहीं भी विजिट नहीं किया है तो आप इसको ब्लैंक ही रहने दें। इसके बाद में तीसरे नंबर पॉइंट पर हेल्थ के बारे में लिखा है, इसमें आपने कुछ भी नहीं करना है। आ, इससे नीचे फोटो पेस्ट करनी है, आपने थंब लगाना है, लेफ्ट थंब लगाना है, पेरेंट के सिग्नेचर करने हैं, बस इतना ही करना है। और ये declaration form आप 14 सितंबर तक घर पर ही भर लें, आपको एग्जाम सेंटर पर इसको लेकर जाना है। अब हम बात करेंगे कि किसी स्टूडेंट को अगर बुखार, खांसी, जुकाम या कोविड नाइन्टीन के सिम्टम दिखाई देते हैं तो उसको, उसका एग्ज़ाम के लिए क्या अरेंजमेंट होगा। तो मैं आपको बता दूं कि उसको अलग रूम में बिठाकर एग्ज़ाम लिया जाएगा। सेंटर पर टाइम से पहुंचने के बाद आपको कोई भी एग्ज़ाम देने से नहीं रोक सकता। एग्ज़ाम सेंटर पर क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लेकर जाने हैं इसका मैं सेपरेट वीडियो बना चुका हूं, आप चैनल सर्च करके देख सकते हैं। तो इस वीडियो को लाइक व शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नई अपडेट के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद।